दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल 100% Selection में। कैसे हैं आप? आशा करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे और अपनी तैयारी बहुत अच्छे तरीके से कर रहे होंगे। दोस्तों इससे पहले वाली वीडियो में मैंने आपको विलोपन विधि पढ़ाई थी, आज मैं आपको प्रतिस्थापन विधि पढ़ाने वाला हूं, जिसको इंग्लिश में substitution method कहते हैं, है ना। दो, हमें दो इक्वेशन दी हुई होती हैं, उसमें हमें x और y के मान को फाइंड करना होता है। तीन तरीके से हम x और y को, x और y के मान को फाइंड कर सकते हैं। शायद मैंने आपको पहली वीडियो में भी ये बात बताई थी, है ना। पहली विधि विलोपन विधि, फिर प्रतिस्थापन विधि, वज्र गुणन विधि। इन तीन विधियों से हम x और y के मान को फाइंड कर सकते हैं। ज़्यादा बात नहीं करते हुए क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। और हाँ, एक बात और दोस्त, ये जो वीडियो रिकॉर्ड की जा रही है, सेवन्थ क्लास का स्टूडेंट हो, एट्थ क्लास के स्टूडेंट हो, नाइन्थ क्लास के हो, टेंथ क्लास का हो, अलेवन ट्वेल्थ को तो उनसे तो आती होगी, है ना। तो टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स को ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, उनके लिए वीडियो को रिकॉर्ड किया जा रहा है। तो आइए दोस्त, हम टेंथ क्लास की बुक का ncert का 3.3 प्रश्नावली में पहला क्वेश्चन लेते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं। इक्वेशन, पहला क्वेश्चन में हमें दिया हुआ है x plus y is equals to fourteen, यानी पहली इक्वेशन हमें दी हुई है x plus y is equals to fourteen, equation first, है ना। और सेकंड इक्वेशन हमें दी हुई है x minus y is equals to four, x minus y is equals to x minus y is equals to four, equation second. तो दोस्तों देखिए, हमें बिल्कुल इसको इजी वे में समझना है, है ना। ज़्यादा दिमाग पर जोर मत देना, बस एकदम कंसंट्रेशन से बस, है ना। जैसे x plus y is equals to fourteen लिखा हुआ है, x minus y is equals to four लिखा हुआ है। हमें इसमें x और y के मान को बताना है, x का मान क्या होगा और y का मान इसमें क्या होगा। सबसे पहला स्टेप दोस्त ये है, या तो हम इस इक्वेशन से x या y का मान निकाल लेंगे, या इस वाली इक्वेशन से x या y का मान निकालेंगे। कैसे निकलेगा? इक्वेशन फर्स्ट है, इक्वेशन फर्स्ट से हम x के मान को निकालते हैं। पहले इसको एक दफ़े लिख लेते हैं, x plus y is equals to fourteen, है ना। अब हमें चूंकि x का मान निकालना है, चाहे तो हम y का मान भी यहाँ से निकाल सकते हैं। अभी हम x का मान निकालेंगे तो y को हम पक्षांतर करेंगे, राइट साइड लेकर जाएंगे। तो x is equals to fourteen अपनी ही जगह, y plus का है, राइट साइड जाएगा तो माइनस का y हो जाएगा, है ना। तो यहाँ से x का मान निकल कर आ गया हमारा। क्योंकि दोस्तों ये x का एग्जैक्ट मान नहीं है, है ना। इस x के एग्जैक्ट मान ना होने की वजह से इसको हम कहाँ रखेंगे, जिससे निकाला उसमें नहीं रखेंगे, जिससे नहीं निकाला यानी इक्वेशन टू में इस x के मान को हम रखेंगे। तो जैसे ही हम इस इक्वेशन टू में x के मान को रखेंगे, यहाँ से हमारा y का एग्जैक्ट मान निकल कर आएगा। तो इस x की जगह क्या रखेंगे, fourteen minus y, fourteen minus y, है ना। माइनस वाई अपनी ही जगह, ये वाला minus y, minus y is equals to कितना है, फोर है, तो फोर हमने यहाँ पर लिख दिया। यहाँ तक बात दोस्त क्लियर हो जानी चाहिए, यहाँ तक कोई भी दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए, है ना। अब क्या करेंगे, माइनस वाई ये रहा, माइनस वाई ये रहा, समान प्रकार के चर आपस में जुड़ जाते हैं अगर जगह वो समान निशान के होते हैं तो। फोर्टीन अपनी ही जगह ये वाला, minus y minus y minus के टू वाई हो जाएगा, इज इक्वल्स टू फोर, है ना। अब इस फोर्टीन को राइट साइड लेकर जाएंगे, माइनस का हो जाएगा, माइनस के टू वाई माइनस के two y is equals to four, four minus के फोर्टीन। देखिए ये वहाँ, यहाँ पर ये दिक्कत कर रहा है, हाँ अब ठीक है। तो यहाँ दोस्तों देखिए माइनस के फोर्टीन है और प्लस के फोर है, कितना बचेगा, माइनस टेन बचेगा। माइनस के two y is equals to minus ten आ जाएगा। माइनस से हम माइनस को कैंसिल करेंगे, टू फाइव ज़ टेन, यानी इसके डिवाइड में आकर के कट जाएगा टेन टू से, तो y का मान कितना आ गया दोस्तों, y का मान यहाँ से फाइव निकल कर आ गया। क्योंकि दोस्तों ये y का एग्जैक्ट मान है, है ना, y is equals to five जो निकल कर आया है ये y का एग्जैक्ट मान निकल कर आया है। अब हमें x का मान भी बताना है, क्योंकि y का मान तो हम निकाल चुके हैं, y is equals to कितना आ गया, y is equals to हमारा फाइव आ गया है, है ना। अभी हमें x का मान और निकालना है, कैसे निकालेंगे, इस y के मान को या तो हम इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर देंगे या इक्वेशन सेकंड में या इस वाली इक्वेशन में, कहीं भी हम, चूंकि ये तीसरी इक्वेशन है ना, इस इन तीनों इक्वेशन में कहीं भी हम y का मान रखेंगे x का मान एग्जैक्टली निकल करके आ जाएगा, है ना। तो आइए हम समीकरण, अ, समीकरण एक में रखते हैं, इक्वेशन फर्स्ट से। तो इक्वेशन फर्स्ट में y का मान रखने पर, रखने पर, है ना, तो इस x की जगह x तो अपनी ही जगह लिखा जाएगा ऐसी, प्लस के y की जगह y का मान क्या है, फाइव है, इज इक्वल्स टू कितना है, फोर्टीन है, तो फोर्टीन हमने यहाँ पर लिख दिया, है ना। X is equals to इस फाइव को पक्षांतर करेंगे, राइट साइड लेकर जाएंगे, प्लस का है माइनस का हो जाएगा, minus five. X is equals to plus के फोर्टीन माइनस के फाइव प्लस के नाइन बचेगा, है ना। दोस्तों यहाँ से हमारा x का मान भी निकल कर आ गया। बस इतनी सी ये, इतनी सी ये प्रतिस्थापन हमारी विधि है। कैसे करेंगे इसको मैं एक दफ़े और आपको ऊपर ऊपर बताता हूँ ताकि आपका एक दफ़े रिमाइंड हो जाए, है ना। क्या हुआ कि दो इक्वेशन हमें दी हुई है, है ना, इसमें हमें x और y के मान को फाइंड करना है। कैसे करेंगे, सबसे पहले या तो इक्वेशन को पकड़ लेंगे, या तो फर्स्ट को या सेकंड को। तो सेकंड इक्वेशन को हमने यहाँ पर, फर्स्ट इक्वेशन को हमने यहाँ पर पकड़ा है ना, इसको यहाँ पर लिख लिया x plus y is equals to fourteen. यहाँ से या तो हम x का मान या y का मान निकाल सकते हैं। कैसे, प्रतिस्थापित करके, चूंकि ये क्या है, प्रतिस्थापन विधि है। यहाँ से इस y को राइट साइड लेकर गए, माइनस के y हो गया, x का मान निकल कर आ गया। चूंकि ये x का एग्जैक्ट मान नहीं है, ना होने की वजह से जिससे हमने इसको निकाला है x का मान उसमें नहीं रखेंगे, जिससे नहीं निकाला उसमें हम इसको रखते हैं। क्लियर, यहाँ तक बात क्लियर सर? बिल्कुल क्लियर है। तो अब हमने इसको इक्वेशन सेकंड में x के मान को पुट किया, 14 माइनस वाई रखा, x की जगह ये रहा।
एक्स की जगह हमने फोर्टीन माइनस वाई रख दिया, ये वाला माइनस ये रहा माइनस, ये वाला वाई ये रहा y, is equals to four is equals to four ये रहा। क्लियर? बिल्कुल। अब माइनस वाई माइनस वाई समान प्रकार के चर और निशान भी सेम है बिल्कुल, तो माइनस के टू वाई हो जाएगा, है ना, इज इक्वल्स टू फोर। इस फोर्टीन को पक्षांतर करेंगे तो minus two y is equals to four minus fourteen, है ना। यहाँ से वाई के मान को हमने फाइव निकाल लिया। अब इस y के मान को या तो हम इक्वेशन फर्स्ट में या इक्वेशन सेकंड में या इक्वेशन थर्ड में कहीं भी हम रख करके x के मान को फाइंड करेंगे, है ना। तो हमने यहाँ पर इक्वेशन फर्स्ट में y का मान रखने पर, है ना, तो x plus y is equals to fourteen, x चूंकि हमने y की जगह क्या रखा भाई, इक्वेशन फर्स्ट क्या है x प्लस वाई, इस y की जगह, इस y की जगह हमने क्या रखा फाइव, चूंकि इसका मान फाइव निकल कर आया है। X plus five is equals to fourteen, x is equals to five को हम राइट साइड माइनस का हो जाएगा, फोर्टीन माइनस फाइव यानी x is equals to nine. तो मुझे उम्मीद है दोस्त ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी और ये विधि बिल्कुल आपको ईजी वे में मैं आपको समझा पाया हूँ। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर ज़रूर करना बिल्कुल भी ना भूलें, है ना। तो इस वीडियो में इतना ही काफ़ी है, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बने रहिएगा। God bless you students, love you and take care.